हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी MCQs को देखने वाले हैं। क्या रहा है, mark the correct alternative in each of the following. चलिए क्वेश्चन नंबर 1 से देखिए। 1 नंबर में हमें कह रहा है कि the value of, हमें किसका वैल्यू निकालना है, sine square 5 pi by 12 minus का साइन स्क्वायर पाई बाई में 12। तो हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं कि sine A plus B into में sine A minus B equal to में होता है साइन स्क्वायर ए माइनस का साइन स्क्वायर बी। ठीक है, तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं sine 5 pi by 12 plus का पाई बाई 12 इंटू में साइन 5 पाई बाई 12 माइनस का पाई बाई 12। तो यहाँ देखिए इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो साइन कितना हो जाएगा 6 पाई बाई 12 और इंटू में यहाँ हो जाएगा साइन 4 पाई बाई 12। यहाँ देखिए कट जाएगा ये 2 टाइम्स में और ये आपका 3 टाइम्स में। तो यहाँ साइन पाई बाई 2, तो साइन पाई बाई 2 का वैल्यू 1 होता है और साइन पाई बाई 3 इसका √3 बाई 2 होता है, यानी कि आंसर √3 बाई में 2 आ जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, if a plus b plus c equal to pi then, यहाँ पूछ रहा है कि सेक ए इंटू में cos b cos c minus sine b sine c is equal to, इसमें से किसके इक्वल होगा। तो सिंपल है, सेक ए दिया है, यहाँ देखिए फॉर्मूला है cos b plus सी क्या हो जाएगा, cos b plus सी। अच्छा b plus सी के जगह पे हम लोग पाई माइनस ए लिख सकते हैं कि नहीं, सेक ए इंटू में cos pi minus का ए, तो cos pi minus ए जो होगा, cos pi minus A minus का cos ए होगा, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा और एक्स एक्सिस पे है तो नो चेंज, तो माइनस सेक ए इंटू हो जाएगा यहाँ पर cos ए, तो sec A into cos A 1 होता है, यानी -1, यानी कि बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, यहाँ पर हमें पूछ रहा है कि tan 20 plus tan 40 degree plus √3 tan 20 into tan 40 degree is equal to what, इसमें से किसके इक्वल होगा। अच्छा हम लोग यहाँ tan 60 इक्वल टू में लिख सकते हैं कि नहीं, tan 40 degree plus 20 degree. अब ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं इसमें 40 और 20 का यूज हुआ है, तो इसलिए ऐसा लिख सकते हैं tan 60 degree, यहाँ पे tan a plus b का फॉर्मूला आता है, तो tan 40 plus tan 20 और बाई में 1 माइनस tan 40 degree into में tan 20 degree. इसका वैल्यू आप जानते हैं √3 और यहाँ पर ये आपका tan 40 degree plus में tan 20 degree by में 1 माइनस tan 40 degree into में tan 20 degree. इसको लाके इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो √3 माइनस का √3 tan 40 degree into में tan 20 degree और इक्वल टू में tan 20 degree 40 degree plus tan 20 degree, ठीक है। इसको ले जाएंगे उधर प्लस का, तो √3 इक्वल टू में क्या हो जाएगा tan 20, पहले इसी को लिख लेते हैं, फिर tan 40 degree और फिर ये आके इधर प्लस का हो जाएगा √3 tan 20 degree into में tan 40 degree. देख रहे हैं ना इसका वैल्यू किसके इक्वल हो रहा है, √3 के ना, यानी सी नंबर हो जाएगा। चलिए question number 4, if tan A equal to a by a plus 1 and tan B equal to 1 by 2a plus 1 then the value of a plus b। तो चलिए ना हम लोग tan A plus B निकालते हैं, पता चल जाएगा। Tan A plus B क्या हो जाएगा फॉर्मूला, tan A plus का tan B by में 1 माइनस का tan A into tan B। अब इनके वैल्यूज हम लोग जानते हैं, ऊपर यहाँ क्वेश्चन में दिया हुआ उनको लिख देते हैं। A by में a plus 1 और प्लस 1 बाई में 2a plus का 1 और बाई में 1 माइनस a by में a plus 1 into में 1 बाई में 2a plus 1। चलिए ऊपर हम लोग एलसीएम लेते हैं, a plus 1 into में 2a plus 1, इसमें इसे डिवाइड करेंगे, 2a plus 1 जाकर ऊपर मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है, और फिर प्लस इसमें से डिवाइड करेंगे a plus 1 जाकर ऊपर मल्टीप्लाई करेगा। नीचे देखिए यहाँ इसके डिनोमिनेटर में नीचे भी एलसीएम लेंगे, a plus 1 into में 2a plus का 1, ठीक है, यहाँ पर a plus 1 into में 2a plus का 1 माइनस a, ये वाला टर्म दोनों कट जाएगा। आगे देखते हैं, हो जाएगा tan a plus b equal to में क्या हो जाएगा 2a square plus का a plus का a plus का 1, और नीचे देखिए 2a square plus का a plus का 2a plus का 1 माइनस a, a से a यहाँ कट जाएगा, तो tan a plus b equal to में अब हो जाएगा ऊपर 2a square plus का 2a plus का 1 और नीचे भी हो जाएगा 2a square plus का 2a plus का 1, पूरा पूरा कट जाएगा 1। 1 tan में कितना का वैल्यू होता है, tan pi by 4 का होता है कि नहीं होता है ना, तो यहाँ tan से tan हटा देंगे, तो यहाँ पे a plus B जो होगा पाई बाई 4 यानी 45 डिग्री के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, पाई बाई 4 के इक्वल यानी 45 के इक्वल, ठीक है, डी नंबर हो जाएगा यहाँ पे आंसर, समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, यहाँ पर if 3 sin a plus 4 cos 3 sin x plus 4 cos x equal to 5 then 4 sin x minus 3 cos x equal to what, इसमें से क्या होगा। चलिए हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं कि 4 sin x minus का 3 cos x equal to में p, ऐसा ले लेते हैं, एंड दूसरा तो दिया हुआ है 3 sin x plus का 4 cos x equal to में 5। अब यहाँ लिखेंगे स्क्वायरिंग एंड एडिंग, दोनों को स्क्वायर करके ऐड करेंगे, स्क्वायरिंग एंड एडिंग। देखिए स्क्वायर एंड ऐड करने से यहाँ पर क्या हो जाता है, 4 साइन एक्स माइनस का 3 cos x का square plus 3 sine x plus का 4 cos x का स्क्वायर इक्वल टू में क्या हो जाएगा, यहाँ पी स्क्वायर प्लस का 5 का स्क्वायर। ठीक है, चलिए अब इसके बाद देखिए यहाँ पे a minus B का होल स्क्वायर करते हैं तो 4 साइन एक्स का स्क्वायर माइनस 2 इंटू में 4 साइन एक्स इंटू में 3 cos x plus का 3 cos x का स्क्वायर, यहाँ a plus B का होल स्क्वायर तोड़ेंगे, यहाँ हो जाएगा 3 साइन एक्स का square plus 2 into 3 sine x into 4 cos x और प्लस का 4 cos x का स्क्वायर इक्वल टू में पी स्क्वायर प्लस में 25। तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा 16 साइन स्क्वायर एक्स माइनस का यहाँ पर कितना आ जाएगा, देखो ना इसको इसको हम लोग काट ही देते हैं, ये पूरा पूरा सेम मिलेगा। 24 साइन एक्स कॉस एक्स यहाँ प्लस में माइनस में है तो कट जाएगा। यहाँ पे अब इसको लिखते हैं प्लस का 9 cos square x plus का 9 साइन स्क्वायर एक्स प्लस का 16 cos square x equal to में पी स्क्वायर प्लस का 25। चलिए आगे देखते हैं, ये देखिए साइन स्क्वायर एक्स वाला और यहाँ कॉस स्क्वायर एक्स वाला, दोनों में 16 कॉमन है तो 16 कॉमन कर लेंगे या फिर ऐड कर लो, क्या यहाँ से ऐसे ऐड कर लेते हैं पहले, ये 16 और ये 9 25 हो जाएगा, 25 साइन स्क्वायर एक्स और प्लस का 25 cos square x equal to में पी स्क्वायर प्लस में 25, 25 कॉमन कर लेते हैं तो बच जाएगा आपका साइन स्क्वायर एक्स और प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स, इसका वैल्यू तो 1 होता है। चलिए तो अब देखिए क्या होता है, ये इसका 1 यानी कि 25 हो जाएगा, इधर बच जाएगा पी स्क्वायर इक्वल प्लस में 25, ये इधर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा पी स्क्वायर का वैल्यू 0 यानी पी का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका 0 ही हो जाएगा, यानी कि जो हमें इसका वैल्यू निकालना था वह क्या हो गया यहाँ पर 0 हो गया। समझ गए। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए क्या कह रहा है कि if in a triangle ABC tan A plus tan B plus tan C equal to 6 then cot A into cot B into cot C equal to what होगा इसमें से। चलिए देखिए किसी ट्रायंगल की बात हो रही है तो किसी ट्रायंगल ABC में अगर तीनों एंगल के सम की बात करें तो 180 होता है, पाई होता है। चलिए हम लोग एक काम करते हैं, C को उधर लेके चल जाते हैं, यहाँ A plus B जो बचेगा वह किसके इक्वल हो जाएगा पाई माइनस सी के। अब हम लोग यहाँ tan ले लेते हैं, टेकिंग tan both side, तो tan लेंगे तो क्या हो जाएगा tan A plus B equal to में tan pi minus का c। तो इधर अब फॉर्मूला लगा दो, tan A plus का tan B बाई में 1 माइनस tan a into में tan b, और इधर ये माइनस का tan c ना हो जाएगा, tan 180 minus ये सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा। चलिए ये जाके उधर मल्टीप्लाई करेंगे तो tan a plus tan b equal to में माइनस का tan c plus का tan a into tan b into में tan c, ठीक है। चलिए इसको इधर लेके चले आते हैं, tan a plus tan b और प्लस का tan c equal to में यहाँ है आपका tan a into में tan b into में tan c। इसका वैल्यू हम लोग देख रहे हैं कि इसका वैल्यू आपके क्वेश्चन में 6 दिया है, ठीक है। तो हमें कॉट में निकालना था इसका वैल्यू, तो सबको कॉट में कन्वर्ट कर देंगे, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है, यानी पलट देंगे, ठीक है। तो ये 1/6 ना हो जाएगा, cot A cot B and cot C into में है, ठीक है। ये 1/6 इसका आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन में सी नंबर हो जाएगा, समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, tan 3a minus tan 2a minus tan a is equal to what। तो हम लोग यहाँ जानते हैं कि 3a equal to होता है 2a plus a करने पे आ जाएगा। अब tan ले लेते हैं बोथ साइड, लिखते हैं taking tan both side, taking tan both side. चलिए देखते हैं tan 3a equal to में tan क्या हो जाएगा इधर tan 2a plus में a। चलिए आगे देखते हैं, tan 3a equal to में क्या हो जाएगा tan 2a plus का tan a by में 1 माइनस tan 2a into में tan a, ये आके इधर मल्टीप्लाई कर देगा तो हो जाएगा tan 3a minus का tan 3a tan 2a tan a equal to में आपका tan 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 2a plus का tan a, ठीक है। फिर इसको इधर भेज देते हैं और इसको इधर भेज देते हैं, तो हो जाएगा tan 3a minus का tan 2a minus का tan a equal to में ये जाकर उधर प्लस का हो जाएगा tan 3a tan 2a और ये tan a, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया, तो इसका वैल्यू इसके इक्वल हो रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ए ना हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, कह रहा है कि if a plus b plus c equal to pi then इसका वैल्यू क्या होगा, tan a plus tan b plus tan c by में tan a b c, tan a tan b tan c, इसका वैल्यू किसके इक्वल होगा। चलिए हम लोग देखते हैं, हमारे पास दिया है a plus b plus c equal to में पाई, c को उधर ले जाते हैं तो इधर हो जाएगा a plus b equal to में पाई माइनस का c। अब tan ले लेते हैं दोनों तरफ, taking tan both side, ठीक है। क्या हो जाएगा इधर tan a plus b equal to में tan pi minus c, तो इधर फॉर्मूला लगा देंगे tan a plus का tan b बाई में 1 माइनस tan A into में tan B और इक्वल टू में इधर माइनस का tan C हो जाएगा। ये जाएगा उधर मल्टीप्लाई में, तो अब आ जाएगा यहाँ पर tan A plus का tan B equal to में माइनस tan C और फिर प्लस का tan A into tan B into में tan C, ये आके इधर प्लस का हो जाएगा, तो tan A plus का tan B plus का tan C equal to में tan A into tan B into में tan C। इसको डिवाइड में लेके चले आते हैं क्योंकि हमें इसी का ना वैल्यू निकालना है। tan A plus का tan B plus का tan C by में tan A into tan B into में tan C equal to में क्या हो जाएगा 1 ना, तो इसका वैल्यू हमें 1 मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे C हो जाएगा। समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, हमें यहाँ दिया है कि if cos p equal to 1/7 and cos q equal to 13/14, right where p and q both are acute angle, दोनों एक्यूट एंगल है। अच्छा, then the value of p minus q, p minus q का वैल्यू क्या होगा इनमें से। चलिए देखते हैं। हमारे पास cos p दिया है आपका कितना दिया है 1/7, तो यहाँ से अगर हम लोग sin p की बात करेंगे तो एक्यूट एंगल है इसलिए पॉजिटिव ही लेंगे, root under 1 minus cos square p, ठीक है, यानी हो जाएगा रूट अंडर 1 माइनस का 1/49, LCM लेके सब्ट्रैक्ट कर देंगे 49, यहाँ 49 माइनस का 1, यानी रूट अंडर ऊपर 48 हो जाएगा और नीचे 49, तो ऊपर जो है 49 48 है तो यहाँ पर 4√3 और नीचे आपका 49 है तो 7 हो जाएगा, ये 7 का स्क्वायर होता है ना जी। चलिए अच्छा, और cos q दिया है 13/14, तो यहाँ पर हम लोग यहाँ पर sin q की बात करेंगे तो वह हो जाएगा root under 1 minus acute angle इसलिए पॉजिटिव ही लेंगे, रूट अंडर 1 माइनस 13/14 का स्क्वायर cos square q हो जाएगा, ठीक है। रूट अंडर 1 माइनस का 69 बाई में 196 और इधर हो जाएगा रूट अंडर LCM ले लेते हैं 196, तो यहाँ हो जाएगा 196 माइनस का 169, तो यहाँ ऊपर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो रूट अंडर 27 बाई 196, यानी आ जाएगा ऊपर 3√3 और बाई में यहाँ पर 14। अब इसके बाद देखिए हमें p minus Q का वैल्यू निकालना है, तो अगर हम लोग cos p minus q का फॉर्मूला लगा दें तो हो जाएगा cos p into cos q minus है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, sin p into में sin q, यही ना इसका फॉर्मूला होता है। चलिए इसको यहाँ पुट कर देते हैं सभी वैल्यू को, तो इसका वैल्यू देखिए 1/7, इसका 13 बाई में 14, फिर प्लस यहाँ पर 4√3 बाई में 7 और इंटू में 3√3 बाई में 14, तो यहाँ 13 और बाई में आपका कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा 98, 14 7 98 और प्लस का यहाँ पर हो जाएगा आपका 4 3 जा 12 और 12 3 जा 36 और बाई में 98। चलिए इनको ऐड कर देता हूँ, 49 और बाई में 98, ठीक है, तो ये 1/2 हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए तो हम लोग लिख सकते हैं cos p minus q equal to, cos में कितना का वैल्यू होता है पाई बाई 3 का, तो cos से cos हटा देंगे, p minus Q क्या आ जाएगा पाई बाई 3 आ जाएगा। तो इसमें से ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा, समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 देखिए क्या दिया है कि if cot alpha plus beta equal to 0, यहाँ दिया है cot alpha plus beta equal to 0। तो देखिए cot alpha plus beta 0 हो रहा है, तो ये cot alpha plus beta, यहाँ cot, ये cot कितना का वैल्यू होगा, 0 cot में कितना का होता है, तो cot जो होता है 0 आपका पाई बाई 2 का हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ अल्फा प्लस बीटा क्या आ जाएगा पाई बाई 2 आ जाएगा। हमें वैल्यू निकालना है साइन अल्फा प्लस 2 बीटा का, तो एक काम करते हैं हम लोग साइन अल्फा प्लस 2 बीटा के प्लेस पर हम लोग यहाँ से देखो पाई बाई 2 माइनस का अल्फा ना कर ले, ठीक है, पाई बाई 2 माइनस का अल्फा। चलिए साइन अल्फा प्लस का पाई माइनस 2 अल्फा, यानी हो जाएगा sine pi pi minus alpha, तो sine pi minus alpha sine alpha हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए, समझ गए। क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं, हमें इसका वैल्यू बताना है। देखिए दिया हुआ है cos 10 degree plus का साइन 10 डिग्री बाई में cos 10 degree minus का साइन 10 डिग्री, ठीक है। अब देखिए हम लोग यहाँ पर cos 10 से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में डिवाइड करते हैं। cos 10 degree by में cos 10 degree plus sine 10 degree by में cos 10 degree, और फिर इसके नीचे cos 10 degree by cos 10 degree और माइनस साइन 10 डिग्री बाई में cos 10 degree. चलिए ये आपका कट के 1, यहाँ भी कट के 1, तो 1 प्लस tan 10 degree हो जाएगा और बाई में 1 माइनस का tan 10 degree. tan में 1 कितना का होता है 45 डिग्री का वैल्यू होता है और प्लस में tan 10 degree by में 1 माइनस, यहाँ पे कुछ नहीं है तो इसके इंटू में 1 है तो यहाँ दे सकते हैं tan 45 और इंटू में tan 10। ये फॉर्मूले पे सेट हो गया tan 45 degree और प्लस का 10 डिग्री, यानी कि tan 55 degree के इक्वल हो जाएगा यहाँ पे ये वैल्यू tan 55, यानी ए नंबर। नेक्स्ट देखते हैं 12 नंबर, the value of हमें निकालना है cos square pi by 6 plus x minus का sine square pi by 6 minus x। हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं cos square a minus का साइन स्क्वायर बी का, क्या होता है formula, cos A plus B और इंटू में cos A minus B। तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे चलेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, cos pi by 6 plus x है ना, और प्लस में pi by 6 minus x into cos pi by 6 plus x minus pi by 6 minus का x। ठीक है, चलिए यहाँ देखिए cos pi by 6 plus x plus का pi by 6 minus x, bracket हटा दिए, यहाँ x x cut जाएगा, cos pi by 6 plus x minus pi by 6 हो जाएगा और प्लस का x, यहाँ पाई बाई 6 से पाई बाई 6 कट जाएगा। यहाँ देखो ना cos pi by 6 pi by 6 cos 2 pi by 6 यानी cos pi by 3 हो जाएगा और यहाँ cos 2x हो जाएगा। तो cos pi by 3 का वैल्यू 1/2 और cos 2x, तो 1/2 cos 2x, A number इसका आंसर हो जाएगा। समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग 13 number, tan theta 1 tan theta 2 equal to में k है, तो इसका वैल्यू निकालना है हमें, cos theta 1 minus theta 2 by में cos theta 1 plus का थीटा 2। चलिए ऊपर फॉर्मूला लगा देते हैं, cos theta 1 cos theta 2 minus है तो यहाँ प्लस होगा, sin theta 1 sin theta 2, ठीक है, और बाई में नीचे cos theta 1 cos theta 2 minus sin theta 1 sin theta 2, ठीक है। अब इसके बाद देखिए cos theta 1 cos theta 2 से डिवाइड कर देते हैं ऊपर नीचे, या फिर एक और ऐसा हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं cos theta 1 cos theta 2 को कॉमन कर दिए, एक ही बात होगी दोनों कंडीशन में, cos theta 1 cos theta 2 और बाई में डिवाइड ही करके दिखा देते हैं, cos theta 1 cos theta 2 plus sin theta 1 sin theta 2 by में cos theta 1 cos theta 2, नीचे cos theta 1 cos theta 2 by में cos theta 1 cos theta 2 minus sin theta 1 sin theta 2 by में cos theta 1 cos theta 2। चलिए अब इसके बाद देखते हैं, यहाँ कट जाएगा 1, यहाँ भी कट जाएगा 1, 1 प्लस यहाँ क्या हो जाएगा tan theta 1, यहाँ क्या हो जाएगा tan theta 2 by में 1 minus tan theta 1 tan theta 2। चलिए 1 प्लस tan theta 1 और tan theta 2 का वैल्यू है k और नीचे 1 माइनस k, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ 13 का ए नंबर ना हो जाएगा, समझ गए। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए क्या कह रहा है कि if sine Pi cos x equal to में है cos pi sine x, then sine 2x किसके इक्वल होगा। यहाँ पर देखिए हम लोग इसे साइन को कॉस में चेंज कर देते हैं, तो हो जाएगा कॉस पाई बाई 2 माइनस का पाई कॉस एक्स और इक्वल टू में कॉस पाई साइन एक्स। अब देखिए यहाँ पर हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं कि कॉस माइनस एक्स भी होता है प्लस का कॉस एक्स, तो यहाँ अंदर माइनस हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, यानी कि ये प्लस में भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है। तो अगर कॉस कॉस हटाएंगे तो pi by 2 minus pi cos x equal to में यहाँ प्लस और माइनस दोनों लेना होगा, क्योंकि यहाँ पर ये अंदर माइनस होगा तब भी प्लस का ही आएगा और नहीं होगा तब भी प्लस का ही रहेगा, तो इसलिए दोनों हो सकता है कंडीशन, इसलिए ऐसा कर लिया। इसको उधर लेके चले जाते हैं, तो यहाँ पाई बाई 2 बचेगा और इधर हो जाएगा plus minus pi sine x और माइनस है तो इधर प्लस का पाई कॉस एक्स। ठीक है, पाई यहाँ से कॉमन कर लेते हैं, बात को समझे ना, तो पाई बाई 2 इक्वल टू में यहाँ पाई कॉमन कर लेते हैं, बात को समझे। तो यहाँ पर पाई कॉमन करेंगे तो यहाँ ये इसको ले लेते हैं कॉस एक्स प्लस माइनस यहाँ पर साइन एक्स। ठीक है, चलिए क्लियर है। तो पाई से पाई कट जाएगा, 1/2 आ जाएगा, तो 1/2 इक्वल टू में कॉस एक्स प्लस माइनस का साइन एक्स। ठीक है, चलिए अब स्क्वायर कर देते हैं, बाई स्क्वायरिंग, बोथ साइड स्क्वायरिंग करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, इधर 1/2 का स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा इधर cos x plus minus sine x का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे आ जाएगा 1/4, इधर हो जाना है आपका कॉस स्क्वायर एक्स प्लस का sine square x plus minus 2 cos x sine x। चलिए अब देखते हैं, इसका वैल्यू 1 होता है तो 1/4 और इक्वल टू में 1 प्लस माइनस यहाँ 2 साइन एक्स कॉस एक्स किसका फॉर्मूला हो जाएगा साइन 2x का ना। चलिए अब एक काम करते हैं, इसको इधर लाके सब्स्टिट्यूट करते हैं, 1/4 माइनस का 1 equal to plus minus sine 2x, यानी हो जाएगा plus minus sine 2x equal to में इधर एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे माइनस का 3/4, ये प्लस माइनस इधर लेके चले जाएंगे तो यहाँ से साइन 2x equal to आ जाएगा यहाँ पर माइनस प्लस 3/4, यानी कि प्लस का भी 3/4 और माइनस का भी 3/4 हो जाएगा। ठीक है, ये आपका ए नंबर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 15, क्या रहा है, if tan theta equal to 1/2 and tan phi equal to 1/3 then the value of theta plus phi is, क्या होगा। चलिए तो हम लोग इसका वैल्यू निकालने के लिए हम लोग यहाँ tan use कर लेते हैं, थीटा प्लस का फाई का फॉर्मूला हो जाएगा tan theta plus का tan phi by में 1 minus tan theta tan phi।
ठीक है, इसका वैल्यू देखिए 1/2 है, इसका वैल्यू 1/3, नीचे 1 माइनस 1/2 इंटू में 1/3। चलिए आगे देखते हैं, tan theta plus का 5 इक्वल टू में यहाँ एलसीएम होगा 6, 3 प्लस 2, नीचे एलसीएम होगा 6, यहाँ हो जाएगा 6 माइनस 1। तो अब यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं tan theta plus का 5 इक्वल टू, यहाँ देखिए 6 से 6 कट जाएगा आपका 5/5 1 आ जाएगा। तो tan theta plus 5 equal to में आ जाएगा tan कितना पाई बाई 4। ठीक है, tan से tan हटा देंगे तो theta plus 5 equal to में पाई बाई 4 यहाँ से आंसर आ जाएगा, यानी कि डी नंबर हो जाएगा। समझ गए। फिर नेक्स्ट देखते हैं 16 नंबर। 16 नंबर क्या है, the value of cos 36 minus a cos into में cos 36 plus a plus का cos 54 plus a और इंटू में cos 54 degree minus का a। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बार माइनस में एक बार प्लस में, तो यहाँ हो जाएगा cos square 36 degree minus का साइन स्क्वायर ए। फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, cos square 54 degree minus का साइन स्क्वायर ए, ये हो जाएगा। चलिए, तो यहाँ ये cos square 36 degree है तो इसको साइन में कन्वर्ट कर देते हैं, तो ये साइन स्क्वायर 90 माइनस का कितना हो जाएगा 36 डिग्री, और माइनस इन दोनों को ले लेते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का 2 साइन स्क्वायर ए और यहाँ पर है कॉस स्क्वायर 54 डिग्री। तो ये आपका यहाँ से हो जाएगा साइन स्क्वायर 54 डिग्री और यहाँ प्लस का cos square 54 degree minus 2 sine square A। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा 1, साइन स्क्वायर 54 और कॉस स्क्वायर 54 1 हो जाएगा और माइनस का 2 साइन स्क्वायर ए, तो 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर ए हो जाएगा आपका। यहाँ पे ये किसका फॉर्मूला होता है, cos 2a का, यानी बी नंबर यहाँ से आंसर। तो फिलहाल इस वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आगे क्वेश्चन देखेंगे। आपको हमारे 3 चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपके पास Bharti Bhavan Ravikant sir, Bharti Bhavan Ravikant sir, Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाके सर्च करेंगे www.ravikantsir.in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।